नवश्कार नोप्रिया आजे 24 जून खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर समय पर दूर होगी बिजली की समस्या शही धर्बेंद्र कुमार सिंग पंच तत्व में हुए विली बिहार के उचे स्थारों पर होगी गुलाब शिबला मिर्च और सीजन की सबजी और रोशिधी की खेती बिहार के 17 जुलों में मौनसून की गतिविधिया रहेंगी जारी टच में दिखे विरात कोली नहीं खेल पाई बड़ी पारी अब जले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की और विस्तार से समय पर दूर होगी बिजली की समस्या 17 जुलों में किया गया बिजली कोट का अगठन आम लोगों के लिए बिहार में बिजली की समस्या आम बात हो गई है हाला के इससे भी परिशानी यही रही है कि लोगों की समस्या का समधान जल्दी नहीं निकल पाता है कई बार तो बिजली विभाग भी समय पर समस्या का समधान नहीं निकाल पाती हाला के अब इन सब के बीच बिहार में इस समस्या को दूर करने के लिए बिहार की नितीश सरकार ने अलग से कोट बनाने की खोशना कर दी है इसी को लेकर 17 जिलों में बिजली कोट बनाने का काम होने वाला है जो भोगता बिना वकील और फीस खुद केस लड़ सकेंगे अच्छी बात ये है कि शिकायत सही पाई जाने पर बिजली अफसरों से जुर्माने की वसूली की जाएगी और ये राशी उपभोगता को दी जाएगी आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि राज़मे अभी एक दशमलब साथ शोने करोर बिजली उभोगता है बिहार में शुरू हुए पित्रपक्ष मेले की तयारी विहार की गया के विशुप्रसित पित्रपक्ष मेले को लेकर जुला प्रसाशन ने अपनी तयारी शुरू कर दी है इसको लेकर जुला पदा दिकारी डॉक्टर त्याग राज़न SM ने यातायात और आवासन कोशांग को और ज्यादा तेजी से काम करने के संबंध में समिक्षा बैठक बुलाई थी जहां पर ही उन्हाने कहा कि पुर्व की भाती ही इस साल भी अधिक संख्या में तीर्थ यात्री की आने की संभावना है इसलिए पुर्व में 51 सरकार आवासंस्थल चिनहित किये जाते थे जो इस साल लगभग दोगुना करते वे सो सरकारी आवासंस्थल चिनहित करने का काम किया जा रहा है इसके लिए भी सभी सम्मंधित आवासंस्थलो को वरिये उप्समाहरता द्वारा टीम बना कर फिजिकल वेरिफिकेशन कराये जाएगा इसमें पेई जल शौचाले बिजली की विवस्ता इत्यादी बिंदू अपर प्रात्मिकता रहेगी आज बिहारी बुट्ट्रे स्पेशल में हम बात करेंगे जगनात मिश्रा की जगनात मिश्रा एक भारतिय राजनेता थे जिन्होंने बिहार के मुख्यमंत्री और केंद्रे मंत्री मंदल के मंत्री के रूप में कारे किया वो 1988 से 1990 और 1994 से 2000 के बीच रज्यसभा के सांसर भी रहे भारतिय रास्ट्रे कॉंग्रिस में उनकी भागिदारी उचिस्तर पर थी वो तीन बार बिहार के मुख्यमंत्री चुने गए अपने भाई एलन मिश्रा की हत्या के बाद जगनात मिश्रा सतर और असी के दश्रक के अंत में बिहार के सबसे शक्तिशाली कॉंग्रिस नेता बन गये 1990 में लालुप्रिसाद यादर के उदे से पहले जगनात को कॉंग्रिस में सबसे बड़े जननेता के रूप में दरजा दिया गया था उन्हें प्यार से डॉक्टर साहब कहा जाता था उन्हें मौलाना जगनात की रूप में भी जाना जाता था क्योंकि मुसल्वानों के साथ उनके दबबे की कारण उन्हाने 292 में उर्थु को राजी की दूसरी आधिकारिक भाषा के रूप में मिर्ष्रा ने लोक लुभावन बाद का समर्थन और अभ्यास किया था और लोक लुभावन अरजुत किया। कैमूर में तीन, कटिहार में चार, खगडिया में एक, किशन गंज में दो, मुंगेर में एक, मुझफरपूर में पांच, पट्ना में संतावन, पूर्निया में एक, रोहतास में साथ, सहरसा में एक, समस्तिपूर में एक, सारन में एक, सीता मढ़ी में एक, सिवान में दो, व 12 गंटे दिन भर में करना होगा काम, हर दिन काम करने की निर्धारित सम्यावधी में जल्दी बड़ा बदलाव होने वाला है, इसके तहट अब हर दिन कर्मचारियों को 8 गंटे की जगे 12 गंटे का काम करना पड़ सकता है, जानकारी के नुसार अब इस समद में केंदर सरकार 1 जलाई से अब नए लेबर कोड को लागो करने जा रही है, जिसके बाद अब कर्मचारियों को सब्ता हमें 48 गंटे ही काम करने होंगे, यानि अगर वो एक दिन में 12 गंटे काम करते हैं, तो उन्हें सब्ता हमें केवल 4 दिन काम करना होगा, मीडिया में चड़ रही खबरों केनसार सालों पुराने लेबर कानून की जग है, अब केंदर ने 44 सेंटरल लेबर अक्ट को मिला कर ये चार नए लेबर कोड तयार के हैं, कई कंपनियां इसकी तयारी कर रही है, शही धरमेंदर कुमार सिंग पंच तत्थ में हुए विली, एक बार फिर से बिहार का एक बे के अलावा आसपास के कई गाउं के लोगे खटा हुए और शही धरमेंदर को श्रधांजरी दी, इसके बाद शही धरमेंदर को उनके 12 साल के बेटे ने मुखागनी दे कर अंतिम संसकार किया, मतादे की बुधवार देराथ शही धरमेंदर कुमार सिंग का श्रभ उनकी गा यह मंदिर रही का प्रखंड में कपिलेश्वर गाउं में सित है, मानिता है कि यह मंदिर कपिल मुणी द्वारा स्थापित है, यहां सालो भर प्रतिदिन भारी संख्या में श्रधालो द्वारा दर्शन पूजन और जलाभिशे किया जाता है, साथी यहां प्रतिवर श्रा दावार कर मुनाफा क्माने का मौका मिलने वाला है। की दीज सहमती बिहार में सड़क्या दयात को सुगम बनाने के लिए बिहार सरकार लगातार प्रयासरत है इसी बीच आने वाली समस्या से भी जल्द निपटने की हर संभव कोशिश कर रही है इस बीच पटना गया डोभी एनेच फोर लेन निर्मान की बाधा पर सुनवाई कर रहेंगे अगली सुनवाई में ये टीम कोट को रिपोर्ट देगी कोट ने पिछली सुनवाई में जिला प्रसाशन को जिनका भूमी अधिकरहन किया गया है उन्हें मुहावजा देने की कारवाई में तेजी लाने का निर्देश दी थी और अब इस मामले पर अगली आए गया है कि साल 2008 के सिक्षक नियोजन के रिक्तियों के आलोक में जिला सिक्षक प्राधिकार के आदेश पर 2018 में इन सिक्षकों की नियुक्ती प्रकंड सिक्षक के पदपर की गई थी नियुक्ती के बाद इन तमाम सिक्षकों से लगातार काम भी लिया जाता रहा लेकिन जब भी वेतन भुगतान की बारी आई तो सिक्षा वभाग ने उनकी अहरता पर सवाल उठाते वे वेतन पर रोक लगा दी वहीं कोट को बताए गया है कि हाई कोट ने पिछले साल लवंबर में ही सिक्षा वभाग को आदेश दिया था कि नियुकती होने के बार वेतन पर अहरता को लेकर रोक लगाना अनुचित है वहीं छे महीने बीतने के बार भी वभाग की तरफ से ना ही कोई ठोस उपाई निकाले गया और ना ही सिक्षकों को वेतन का भुगतान किया गया मामले पर अगली सुनवाई 11 जुलाई को होगी बिहार में रेल पर योजना अब भी नहीं हुई सामाने अगनिपत योजना के खिलाफ बिहार में हुए भारी विरोध प्रदर्शन की कारण रेलवे को आंदोलन कारियों और शरारती तत्वों ने जम कर निशाना बनाया पिछले हबते ही इस पर भारी विरोध देखने को मिला था जिसके तहती कई ट्रेनों में आग लगा दी गई थी तो वहीं कुछ स्टेशन भी जला दिये गये थे या तोड़ फोर हुई इस वज़े से ही अब 17 जून से ही बिहार में रेल परिचालन बुरी तरह से बाधित हुआ है हाला कि मंगलवार 20 जून से कई ट्रेनों को नियमित रूप से शुरू तो कर दिया गया विहार के उचे स्थानों पर होगी गुलाब शिमला मिर्च ओफ सीजन की सबजियों और ओशिधी की खेती विहार के लगभग 2.5 लाख वर्ग मीटर में फैले उचे स्थानों पर अब गुलाब शिमला मिर्च ओफ सीजन की सबजियां और ओशिधी की खेती होगी जो यहां आपको बता दे कि उध्यान ने देशाले धाई लाख वर्ग मीटर के हाई लैंड में और्नामेंटल फूल, जर्बेरा, ब्लुड लॉई, गुलाब, खीरा, शिमला मिर्च, ओफसीजन की महंगी सबजियां और शधी की खेती करा कर किसानों की उन्नती की नीव रख है, इस मुहीं में करीब 789 किसानों ने रूची भी दिखाई है, योजरा का लाव लेने के लिए सभी जिलों की किसान व्यक्तिगत और समूह में और नावेदन लिये जा रहे हैं, यह खेती का ऐसा तरीका है, जिसे जाल के अंदर मियंतरत किये गये तापमान में खेती की ज जा सकती है, जिसे शेड नेट कहा जाता है, शेड नेट का कुल लक्ष 50,000 वर्ग मीटर तैं किया गया है, बिहार के 17 जिलों में मौनसून की गतिविधिया रहेंगी जारी, बिहार में दक्षिनी पश्चिमी मौनसून ने मजबूत पकड़ बना ली है, राजनारी पटना रहतास और कुछ अन्य जिलों को छोड़कर बिहार वासियों को परियापत बारिश मिल रही है, दक्षिन बिहार के कुछ इलाकों में भी मौनसून सख्रिय होने से लोगों को गर्मी सिराहत मिली है, उतर बिहार में जम कर बारिश हो रही है, मौसम विभाग ने शुक्रबा बिहार में हलकी बारिश के आसार है। अनुपलब्ध हो जाएगा ओन्लाइन आवेदेन में अगर तुटी है तो चार से पांच जुलाई तक सुधार कर सकते हैं ओन्लाइन रेजिस्टेशन का भुगतान 30 जून तक होगा नेट बांकिंग, डेविट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, यूपी आई से भुगतान 1 जुला 28 जुले बाढ़ की चपेट में आ जाते हैं, मौनसून ने राज्य में दस्तक दे दी है, प्रदेश के उत्तरी भुभाग में लगातार अच्छी बारिश हो रही है, इसकी वज़े से मितलांचल, सिवांचल और कोसी इलाके में नदिया उफवान पर है, मितलांचल में अध चल रहा है, मीडिया में चल रही, खबरों की माने तो साल 2025 तक बुद्ध के सरकिट आपस में जुड़ने की बात कही गई है, इस सरकिट के तहत मुख्य पांच सडकों को जोड़ने की बात कही जा रही है, जिसमें पटना गया डोभी रोड, अस्साम, दरभंगा एक्सप्र आविरर नीतिकार में से एक प्रशांत किशोर ने बिहार की सडकों को लेकर नितीश सरकार पर हमला बोला है, प्रशांत किशोर ने मधुबनी जिले की नाशल हाइवे का एक वीडियो ट्वीट कर कहा कि 90 के दशक के जंगल राज में, बिहार में सडकों की स्थती की याद द के वधान सबाच शिनावों में लालू नितीश गटबंधन को जीत दिलाने में मदद की थी और अपचारिक रूप से जद्यू में शामिल हो गये थे तेजस्वी पर भढ़ के नितिन नवीन, अगनिपत योश्रा को लेकर बिहार में सियासी बयानबाजी थमतीन नजर नहीं आ रही है, लगादार बयानबाजियों का असल सिलाजवारी है हाली में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदर, तेश प्रतापी आदर सहित तमाम राजवत विधायकों ने विधान मंदल से राजभवन तक पैदल मार्च कर योजरा को वापस लेने की बांके थी जिसके बाद ही अप्तेजस्वी सत्तापक्ष के निशाने पर है, इसी कड़ी में अप्तेजस्वी को बीते दिन बिहार के पतनिर्वान मंतरी नितिन नवीन ने निशाने पर लिया बिहार के अधिक्तर युनिवर्सिटी इस समय से ना तो परीक्षा लेती है और ना ही परिणाम घोशित करती है तीन साल के सनातक के कोर्स के लिए विद्यार्थी को पान साल लग जाते हैं बाजबा ध्यक्षण जैसवाल ने अगनीपत स्कीम पर सवाल उठाने वाले और पुनर्विचार करने की बात कहने वाले जदियू को इसको ले कर लता रहा है संजज जैस्वाल ने कहा कि पहले तो उनको इस बात पर पुनर्विचार करना चाहिए कि तीन साल में ग्राजवेशन में 2019 का लड़का अभी पार्ट टू का एक्जाम दे रहा है जहां लड़का 22 साल में ग्राजवेशन नहीं का वहां ये कहा जा रहा है कि पुनर्विचार होना चाहिए महिसेंज जैस्वाल के आरोप पर जदियो संसदिय बोड के ध्यक शुपेंदर कुश्वाह ने कहा कि जवाब दे ही किसकी है और किसे जवाब मांगा जा रहा है युनिवर्सिटी में वाइस चांसलर की नियुक्ती का मामला सभी जानते हैं इसलिए कुछ भी सोथ समझ कर बोलना चाहिए क्या महरास्ट्र की राजनेतिक संकट का बिहार पर पड़ेगा सर महरास्ट्र में राजनेतिक संकट गहराता हुआ नजर आ रहा है शिफ्षेना में विद्रो के बाद महा के सरकार पर खत्रा बना हुआ है पुरेदेश की निगाहे अब महरास्ट्र पर टिकी हुई है क्या इसका सर बिहार पर भी पड़ेगा राजनेतिक विशुशग्यों का क्या मानना है इसको लेकर जब सवाल पूछा गया तो जवाब नामे आया दरसल बिहार में जदियू कार्याले में जनसुनवाई कारिक्रम में पहुँचे मंतरी विजेंद्र यादव से जब सवाल पूछा गया तो रहाने शाफ तोर पर कहा कि ये महारास्ट्र में सिर्फ शेना का इंटर्नल मामला है कोई political crisis नहीं है पार्टी के नेता के खिलाब विद्रोग हो रहा है तो उस पार्टी की रास्ट्री अध्यक्ष प्रांतिय अध्यक्ष मामले को देखेंगे उससे बिहार का कोई लिना देना नहीं है तेश प्रताब अपने गाउं में कराएंगे भगवत कथा अपने बयानों के कारण सुर्ख्यों में रहने वाले राधत सुप्रीमों लालोपरसाद यादव के बड़े बेटे और हसनपूर के वधायक तेश प्रताब यादव श्रीकृष्ण जनमाश्टमी महोटसाफवर श्रीबद भगवत कथा का आयोजिन करवाने जा रहे हैं जो कि उनके पैतरिक गाउं गोपाल गंजिले के फुल वरिया में किया जाएगा इस बात की जानकारी तेश प्रताब ने अपने ट्वीटर हैंडल से ट्वीट करके दी है जिसके तहती तेश प्रताब ने ट्वीट करते वे लिखा कि कल्यूग में श्री भगवत कथा सुन्ने मातर से सोया हुआ ज्यान बैराग्य कथा श्रवन से जागरित हो जाता है कथा कल्प विक्ष के समान है जिससे सभी इच्छाओं की पूर्ती की जा सकती है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि इस श्री भगवत गीता कथा का आयोजिन 19-25 अगस तक शाम 6 बजे से रात 9 बजे तक किया जाएगा और इसे फेस्बुक पर लाइफ भी किया जा था ब्रिटिश कमिष्टर डब्लू सी रांड की जान लेने वाले क्रांतिकारी चापेकर बंधुओं में सबसे बड़े थे उनके दादा का नाम विनायक था और उनकी माता और पिता क्रमशह धवार का और हरी थे आज ही के दिन सुमोना चक्रवर्ती भारतिय विनेत्री का जनमिस सालों ने सो 99 को हुआ था टच में दिखे विराट कोली नहीं खेल पाई बड़ी पारी कवर ड्राइव कट शॉट और पुल शॉट ये कुछ ऐसे शॉट है जुनका नाम जुबान पर आता ही विराट कोली का नाम जहन में आता है विराट कोली ने ये बहतरी शॉट लिसेस्टर शायर के खिलाफ वाउम अप मैच में लगाए विराट कोली टच में जरूर ज़र आए लेकिन वो ज्यादा बड़ी पारी खेल नहीं सके विराट कोली ने अपनी पारी की शुरवाच शांदार कवर ड्राइव से की थी जिस पर उन्हाने चौका जड़ा था बल लजिस्टर फोर नमबर के बिना ऐसे ओरडर करे आधार पीवी सी कार्ड भारते विशुष्ट पहचान प्राधिकरन जो नागरिकों को आधार कार्ड जारी करता है भविश में उपियों के लिए इसे सहेजने और डाउनलोड करने के लिए कई आप्शन प्रदान करता है इ और डिमोग्राफिक डीटेल्स समेत कई सिक्वारिटी फीचर्स मिलते हैं और इसके लिए आपको एक मामूली रखम का भुगतान करना है आधार कार्ड उपियों करता है इसे uidi.gov.in या resident.uidi.gov.in से ओनलाइन ओडर कर सकते हैं पटना हाई कोट के जज़ अब रखेंगे आईफोन पटना हाई कोट के सभी ज़जब अपने पास आईफोन रखने वाले हैं जज़ों का आईफोन देने के लिए निविदा भी ज़ारी हो चुकी और ज़दी सभी ज़जों के हाथों में आईफोन 13 Pro 256GB देखी जा सकती है ज़जब करके दिया था उसके लिखा नाम लिए की कोशिष करेंगे नाम आच के सवाल की और आज का सवाल कोशिस प्रकार है आपके नुसार भारतिय टीम के इतिहास में अब तक का सबसे सफल और अच्छा कप्तान कौन रहा है अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बिहार की बड़ी खबरों से अब्डेटे डहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना भूलें धन्यवाद